Pure O obsession, OCD के विषय में आप जानते ही हैं, obsessive compulsive disorder. कंपल्शन मतलब कोई रिचुअल करना, जैसे कंटेमिनेशन वाले हाथ धोते रहते हैं, चेकिंग वाले चेकिंग करते रहते हैं, भगवान के प्रति जिनको बुरे विचार आते हैं मन्नत या धोख देते रहते हैं। लेकिन कुछ इंसान ऐसे होते हैं जिनमें ये कंपल्शन नहीं होता है, प्योर Obsession होता है। उसे ओसीडी की प्योर ओ फॉर्म कहा जाता है, जिसके अंदर कंपल्शन दिखता नहीं है, मेंटली ही कंपल्शन होता है, मन ही मन कंपल्शन होता रहता है। इसे Rumination OCD भी कहते हैं। अब देखिए कि जिनको प्योर ओ Obsession है उनके क्या सिम्टम होंगे। अब देखिए कि उनके मन में विचार आएंगे, इंट्रूसिव थॉट उनके मन में चलते रहते हैं, बस वो थॉट उनको बड़ा इरिटेट करते हैं, स्टक करते रहते हैं माइंड में, उसमें अग्रेसिव विचार आ जाते हैं, उसमें सेक्सुअल विचार भी आते रहते हैं, ऐसे वॉयलेंट थॉट उनके मन में बार बार आते रहते हैं। उस वजह से उनकी बॉडी लैंग्वेज बिगड़ जाती है। लेकिन वो कंपल्सन कुछ नहीं करते, ना तो हाथ धोते हैं, ना चेकिंग करते हैं, ना मन्नतें मांगते हैं, ना बैठते हैं, बस परेशान रहते हैं। अब देखिए कि सबसे जो बुरी कंडीशन होती है इसी फॉर्म वाले ओसीडी वालों की होती है। जिनको प्योर Obsession है उनकी कंडीशन बहुत बुरी होती है, क्योंकि वो मन में ही उलझ जाते हैं, उनके मन में हड़कंप युद्ध चलता रहता है, उससे मुक्ति नहीं मिलती है। जैसे तड़पती है मछली बिन पानी, ऐसे ही तड़पते हैं ये इंट्रूसिव थॉट और वायलेंट और ये अनवांटेड थॉट जब उनके मन में आते हैं, जब उनके मन में वो Obsession आता है, वो निकलता ही नहीं है, विचार मन में फंस जाता है, तो इनकी कंडीशन बहुत बुरी हो जाती है। जिनको प्योर फॉर्म है, प्योर ओ वाली फॉर्म होती है ओसीडी की, उनके कंपल्सन तो किसी को दिखते नहीं है, लेकिन ये मन ही मन बड़े बेचैन रहते हैं, कई बार उदास हो जाते हैं, कई बार एग्रेसिव हो जाते हैं, कई बार वायलेंट हो जाते हैं, कई बार सुस्त हो जाते हैं। तो इनके अलग अलग अपने ही मेंटल कंपल्शन होते हैं, मन ही मन विचार को बदलने की कोशिश करते रहते हैं। जैसे किसी के मन में सेक्सुअल विचार आ गया, किसी को देख लिया तो उनके मन में सेक्सुअल विचार चलने लग गए। अब ये इस विचार को बुरा मानेंगे क्योंकि ये इंट्रूसिव थॉट है, स्ट्रक कर रहा है उनके मन में, ये अनवांटेड है और उनकी एनर्जी पूरी ले रहा है, उनका अटेंशन ले रहा है। अब इसको वो पॉजिटिव में करने की कोशिश करेंगे या बदलने की कोशिश करेंगे, राम का नाम लेंगे या धर्म की शरण लेंगे या हनुमान चालीसा पढ़ेंगे, कोई मंत्र पढ़ेंगे, कोई शब्द पढ़ेंगे, अपना अपना वो मेंटल कंपल्शन करेंगे, मन ही मन उसे प्लस माइनस करेंगे, उसको बदलेंगे, अपना कोई नया थॉट उसके अगेंस्ट खड़ा करेंगे। देखिए कि इनके मन में युद्ध है कि एक सेना इधर होती है जो अनवांटेड थॉट आते आते हैं, उनकी एक सेना होगी और उसके खिलाफ एक सेना इनको तैयार करनी पड़ेगी उससे लड़ने के लिए। जैसे हमारे शरीर में इम्यून सिस्टम होता है वैसा ही इनका ये मामला होता है। जैसे इम्यून सिस्टम में क्या होता है कि हमारा जो हमारी प्रणाली है रोग प्रतिरोध क्षमता, उसमें बहुत सारे सैनिक होते हैं और जैसे ही कोई बैक्टीरिया वायरस बाहर से आक्रमण करता है हम पर तो उनके बीच में युद्ध होता है, उसी का परिणाम बुखार होता है कि युद्ध भयंकर चल रहा है अंदर ही अंदर। लेकिन जिनको ये Pure O फॉर्म होती है ओसीडी की, उनके मन में युद्ध चलता है, उनका सर दर्द बार बार होता है, सर भारी हो जाता है, बस बॉडी सुस्त हो जाती है, एनर्जी इनके पास नहीं होती है, हमेशा आलस्य से भरे रहते हैं Pure O फॉर्म वाले ओसीडी वाले, क्योंकि मन ही मन तो विचारों में युद्ध चल रहा है। इससे इनकी सारी ऊर्जा नष्ट हो जाती है, ना किसी काम पर फोकस कर पाते हैं, ना सो पाते हैं, ना जाग पाते हैं, ना बात कर पाते हैं, ना खा पाते हैं। अब मैं इनकी दुर्दशा की कितनी चर्चा करूं वही कम है, लेकिन हम दुर्दशा पे बात ना करें, हम इलाज पे बात करें तो फायदा है। अब देखिए कि Pure O फॉर्म से पीड़ित संसार में बहुत ज़्यादा है, बाकी ओसीडी से भी ज़्यादा इस प्योर Obsession वाली फॉर्म है ओसीडी की। लेकिन इसका इलाज संभव है। इसके इलाज के लिए आप मेडिटेशन का सहारा ले सकते हैं, माइंडफुलनेस इसके लिए बेस्ट टेक्निक है, इसके लिए विपसना विपसना मेडिटेशन इसके लिए बहुत कारगर है। इसके लिए सीबीटी के तो फायदे ही अलग हैं, इस सीबीटी के तो बहुत फायदे हैं। भागवत गीता थेरेपी के माध्यम से Pure O फॉर्म ओसीडी पूरी तरह से भाग जाती है। अगर आपको लगता है कि ये छोटी सी बात माइंड में बैठ गई तो बल्ले बल्ले, अगर नहीं बैठी तो थल्ले थल्ले, फिर भी थल्ले थल्ले को या Obsession है जिनके मन में Pure O फॉर्म वाला, उसको भगाने के लिए आप online offline psycho Guru team से बात कर सकते हैं। आप Psycho Guru Rajendra Jodhpuria पर वीडियो देखते हैं, rajenderjodhpuria dot com website visit करते हैं, जहां पर अमेजिंग टिप्स रिटर्न में लिखे हुए हैं। इसके लिए मैं आपका तहे दिल से आभारी हूं।